तो इस तरह का तीन बटन और क्लिप था तो इजी लग गया है, बट इसमें अभी तीन मिसिंग है। ये देखिए यहाँ, यहाँ और एक उस साइड। तो अब ये प्रॉब्लम हो गया है और अभी मार्केट भी नहीं खुला है तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। बट एनी how इसे सेट तो करना है, और सेट इस तरह से करना है कि ये जुगाड़ भी ना लगे, ऐसा नहीं कि इसमें जुगाड़ लगाए हम लोग कुछ। तो यहाँ पे मैं एमसील का यूज़ कर रहा हूँ और आ, मैंने एक उस साइड लगा के देखा है, बहुत अच्छा फिनिशिंग आया है। तो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि मैं एग्जैक्टली कर क्या रहा हूँ। ये देखिए, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि एग्जैक्टली मैं कर क्या रहा हूँ। ये देखिए एमसील है, ये एमसील, ये देखिए मैंने एमसील लगा लिया इस तरह से। उसके बाद मैं इधर से इसे इंसर्ट कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये एमसील का आ गया। ये देखिए इस तरह से मैंने इंसर्ट कर दिया यहाँ पे। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा ग्रीस लगा लूँगा। ये जो पेन का कैप दो क्या है मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं कर क्या रहा हूँ और उसके बाद इस कैप का इम्पोर्टेंस मैं आपको बताऊंगा। आ, क्योंकि यहाँ पे ये फ्रंट है तो थोड़ा सा अच्छा फिनिश आना चाहिए, ये नहीं कि जुगाड़ कुछ भी लगा दिए तो बहुत गंदा दिखेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इस तरह से इसको प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये बन गया है। ये देखिए, तो यहाँ पे देखिए ये जो है ये आपका ओरिजिनल है और ये मैंने एमसील से बनाया है। और दोनों में से कौन बेटर लग रहा है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये मैंने जुगाड़ लगाया है। और ये है आपका बैक पोर्शन, यहाँ से भी ये सेट हो गया, पूरा टाइट हो गया है। तो मैंने एग्जैक्टली किया क्या, ये दोनों कैप क्या करता है मैं आपको बताता हूँ। तो मैंने इस दोनों कैप में एमसील फिल कर दिया था और फिल करने के बाद इसे फ्लैट करने के बाद इस तरह से मैंने इसको शेप दे दिया था। इसका जो स्फेरिकल शेप है इस पे आ गया था इस तरह से। ये इसमें भी मैंने किया था और इस पे भी मैंने किया था इस तरह से। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ कि सेंटर में एमसील में मैं डाल देता हूँ इस तरह से, और जब मैं दोनों को इस तरह से प्रेस करता हूँ तो वो आपका इसी का शेप ले लेता है। देखने में एग्जैक्टली इसी तरह लगता है। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है, ठीक है, ये है, और यहाँ पे मैंने डाल दिया और इसको दोनों को हम लोग प्रेस करते हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, तो ये इस तरह का शेप पकड़ लेता है इस तरह से, और जो एक्स्ट्रा है उसे हम लोग हटा लेते हैं। तो एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है। ये देखिए ये वाला शेप पकड़ लेता है ये इस तरह से। तो यही चीज़ हमने किया है। और ग्रीस हम लोग थोड़ा सा इसलिए लगाते हैं ताकि इसमें ये चिपक नहीं जाए एमसील में एमसील, तो वो आपका बाहर आ जाता है। तो यही था इसका मेथड। तो मैंने दो लगा लिया है, उसमें एक और लगाना है और उसके बाद मैं उसे ड्राई करने के लिए छोड़ दूंगा और कल उसे हम लोग लगाएंगे। आज तब तक हम लोग दूसरा काम करते हैं। इसका जो इंजन है इसका कंप्रेशन बहुत ही ज़्यादा वीक है। आप देखेंगे तो ये देखिए बहुत ही ईजिली इसका किक नीचे चला जाता है। इसका कंप्रेशन बहुत ही वीक है और ये अराउंड 37,000 किलोमीटर चला हुआ ये इंजन है और इतनी जल्दी ये प्रॉब्लम नहीं आता है। और कभी-कभी क्या होता है कि अगर वाल्व का क्लियरेंस सही नहीं अगर एडजस्ट किया रहता है तो उस समय भी ये प्रॉब्लम आता है कंप्रेशन लॉस का। तो एक बार हम लोग इसका वाल्व क्लियरेंस सेट करेंगे। और इसका ये जो कार्बोरेटर है वो भी बहुत गंदा है और इंजन में जगह-जगह लीकेज है, तो सब कुछ को हम लोग क्लीन करके देखेंगे। मोस्ट प्रोबेबली इसका इस साइड का पैकिंग ये लीक कर रहा है, अभी तो पैकिंग नहीं मिल पाएगा, बट हम लोग क्लीन कर देंगे सब कुछ और जहाँ से लीकेज होगा जहाँ जहाँ से वो क्लियरली पता चलेगा। तो फ्यूचर में हम लोग जब इसका क्लच प्लेट रिप्लेस करेंगे तो उस समय हम लोग इसे रिप्लेस कर देंगे। तो अभी हम लोग इसके इंजन को क्लीन करेंगे, कार्बोरेटर को क्लीन करेंगे, इसका वाल्व क्लियरेंस एडजस्ट करेंगे और इसके टैंक का जो टैप है उसमें भी प्रॉब्लम है तो वो भी हमें चेंज करना है, तो उसके लिए भी हमें टैंक निकालना पड़ेगा। तो हमें इसका टैंक बाहर निकालना है ताकि सब जगह हम लोग इजीली पहुंच सके, सब कुछ क्लीन कर सके। और टैंक ओपन करने के लिए हमें सबसे पहले इसका साइड पैनल ओपन करना पड़ेगा, इसे हटाना पड़ेगा। लेफ्ट साइड का ऑलरेडी हमने रिमूव करके रखा है, ये साइड पैनल इसका हटेगा, ये देखिए साइड पैनल इसका हट जाएगा। उसके बाद हम लोग इसका सीट रिमूव करेंगे और उसके बाद इसका टैंक रिमूव करेंगे। ये बाहर आ गया है इसका साइड पैनल। उसके बाद हम लोग सीट ओपन करेंगे। तो सीट ओपन करने के लिए यहाँ पे लेफ्ट और राइट में दो आपका बोल्ट रहता है, तो ये दो बोल्ट हम लोग रिमूव कर लेंगे। राइट का मैंने ऑलरेडी कर लिया है और लेफ़्ट का ये हो गया। जैसे ही आप इसे रिमूव करेंगे ये आपका सीट बाहर आ जाएगा इस तरह से। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए इस साइड इस तरह का ये बोल्ट लगा हुआ है और उस साइड इस तरह का स्पेशल बोल्ट लगा हुआ था। तो मुझे समझ में नहीं आता है इसका ओरिजिनल जो बोल्ट है, कोई भी अगर ओपन करता है मैकेनिक या सर्विस सेंटर वाला तो वो मिस क्यों कर देता है। मतलब ये जुगाड़, मतलब जो ओरिजिनल था उसे हटा करके कोई दूसरा, मतलब आप अगर ओपन कर रहे हैं तो उसे ठीक से रखिए, ये नहीं कि मिस कर दे। तो और इस तरह का अगर स्पेशल बोल्ट आप मार्केट में खोजने जाएंगे तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगा। तो ओरिजिनल मतलब मिस हो जाता है, तो ये कॉम्बिनेशन इसका मतलब अजीब लगता है, इस साइड कुछ और उस साइड कुछ और। जो ओरिजिनल चीज़ रहता है, ओरिजिनल मशीन, वो बहुत अच्छा लगता है। अगर एक टाइप का नट बोल्ट है ओरिजिनल टाइप का तो अच्छा लगता है, क्वालिटी मेंटेन रहता है। और यहाँ पे देखिए मैं जितना भी नट बोल्ट ओपन कर रहा हूँ इसमें रख रहा हूँ, तो इसमें मिस होने का कोई चांस ही नहीं है। ये देखिए मिस होने का कोई चांस ही नहीं है। तो जब भी आप ओपन करें तो ये सब बातों का ध्यान दीजिए, ये नहीं कि आप नट कहीं पे रख रहे हैं, बोल्ट कहीं पे रख रहे हैं और वो मिस हो गया और उसके बाद आप दूसरा डाल रहे हैं कुछ जुगाड़, तो ये सही नहीं है। तो जैसे ही दो बोल्ट ओपन होगा ये आपका सीट आ जाएगा बाहर। ये आराम से आपका बाहर आ गया और बहुत ज़्यादा डर्टी है, सब कुछ हम लोग अच्छे से क्लीन कर लेंगे। और यहाँ भी देखिए बहुत ज़्यादा डर्टी है ये, सब कुछ को हम लोग को क्लीन करना है बहुत ही प्यार से। उसके बाद ये टैंक का बोल्ट है, हम लोग ओपन कर देंगे, ट्वेल्व नंबर है ये। ये देखिए बहुत ज़्यादा डर्टी है सब कुछ, पता नहीं लास्ट टाइम ये कब क्लीन हुआ होगा। और लोग क्या करते हैं कि मोटरसाइकिल ऊपर से क्लीन करवाते हैं, स्कूटर ऊपर से क्लीन कराते हैं, बट अंदर ये इसी तरह से गंदा रह जाता है। तो कभी-कभी अगर आपको टाइम मिले तो आप अंदर इसे क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए आपका ये इस तरह से बाहर आ जाएगा। ये देखिए इसे हम लोग क्लीन करेंगे। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये देखिए ये टैंक बहुत अच्छा है, कहीं भी इसमें डेंट नहीं है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट यहाँ पे देखिए जहाँ पे ये सीट से टच रहता है, यहाँ पे देखिए रस्टिंग स्टार्ट हो गया है। तो हम लोग इसको भी सही कर लेंगे। अभी इसमें कोई लीकेज नहीं है। वही अगर इसे आप इसी तरह छोड़ देंगे तो ये रस्टिंग डीप होता चला जाएगा और यहाँ पे आपका प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे और ज़्यादा है तो इस पे आपको ध्यान देना है। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो वहाँ से लीकेज स्टार्ट हो जाएगा, फिर आपको सोल्डरिंग करवाना पड़ेगा, एमसी लगाना पड़ेगा, लेड फिल करवाना पड़ेगा, तो ये सब प्रॉब्लम हो जाता है। तो थोड़ा सा अगर आप केयर करेंगे तो ये टैंक एक लंबा लाइफ देगा। और अंदर खोल के देखते हैं कि इसका टैंक का क्या कंडीशन है, अंदर से कैसा है ये। ये देखिए, तो अंदर परफेक्ट है, एज गुड एज न्यू है ये, बहुत अच्छा है, कोई भी रस्टिंग नहीं है। तो बस बाहर में थोड़ा सा रस्टिंग का प्रॉब्लम है, उसे हम लोग को केयरफुली सॉल्व कर लेना है। और अंदर में ये टैंक परफेक्ट है, कोई भी रस्टिंग नहीं है। ये 15 इयर्स ओल्ड है बट अभी भी इसमें रस्टिंग का प्रॉब्लम नहीं है। जो इसका ओल्ड ओनर होगा वो बहुत ही प्यार से इसे रखा होगा, तो रस्टिंग का कोई इशू नहीं है। तो एक बार फिर से हम लोग लकी हैं। तो जो थोड़ा बहुत रस्टिंग का प्रॉब्लम है इसे हम लोग सॉल्व कर देंगे।
इसके टैंक का जो फ्यूल टैप है उसमें भी प्रॉब्लम है कि यहाँ से फ्यूल लीकेज होता है, ये वियर हो जाता है एक टाइम के बाद, तो ये यहाँ से लीक करता है। तो मेरे पास न्यू टैप है तो हम लोग टैप को भी रिप्लेस कर लेंगे ईज़िली। और यहाँ पे हम लोग इसे ऑफ कर दे रहे हैं और ये हम लोग कनेक्शन हटा दे रहे हैं। और ये देखिए, ये इसे बाद में ओपन करके देखेंगे कि कितना ये डर्टी हुआ है। तो ये टैप बहुत ही ओल्ड है, हमको लगता है जब ओरिजिनल 15 इयर्स ओल्ड होगा तभी का ये है। तो इसे भी हम लोग हटा लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे, अ, इसके टैंक में ये जो क्लैंप है इसे हम लोग हटा लेते हैं और उसके बाद हम लोग इसे बाहर निकाल लेंगे। ये रेडी है।
और इसमें फ्यूल गेज नहीं है तो ये ईज़िली बाहर आ जाता है। एक चीज़ में अच्छा है फ्यूल गेज नहीं रहने से। तो ये बहुत ही ज़्यादा डर्टी है। लास्ट टाइम ये कब क्लीन हुआ होगा कोई आइडिया नहीं है, बहुत ही ज़्यादा ये डर्टी है। तो सबसे पहला मैं काम करता हूँ कि इसके, अ, वाल्व क्लियरेंस को मैं देख लेता हूँ, और अगर कंप्रेशन अच्छा होता है तो एक अच्छा गुड न्यूज़ मिलेगा हमें। और, अ, उसके बाद हम लोग इसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे, और क्लीन करने के बाद जो टेल लाइट है जो डैमेज है उसे भी हम लोग रिप्लेस कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग वाल्व का काम कर लेते हैं।